जब जब देश में राजनीति की बात होती है तब तब कुछ परंपरागत चीजें सामने आती है और कई बार सिर्फ जातिगत समीकरण ही पूरी राजनीति को प्रभावित कर देते हैं। जैसे कोई यादव है तो वो मुलायम सिंह के साथ चला जाएगा, कोई एस सी एस टी है तो वो बहन जी के वोट में तब्दील हो जाएगा, कोई ब्राह्मण है तो वो बीजेपी बन जाएगा। लेकिन जब आप फर्स्ट टाइम वोट देते हैं, सोचिए जब आप पहली बार वोट दे रहे हैं तो क्या आपके मन में ये सवाल होते हैं? और इसी को जानने के लिए हम काशी हिंदू विश्वविद्यालय में हैं, जहां पर वो लोग हैं जो पहली बार अपना वोट कास्ट करेंगे, अपने मत का अधिकार, मत के अधिकार का प्रयोग करेंगे। लेकिन मत के अधिकार का प्रयोग करते वक्त उनके दिमाग में क्या चल रहा होगा? पहली बार कौन वोट दे रहा है यहाँ पर? सभी पहली बार वोट दे रहे हैं क्योंकि फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट है। अच्छा, क्या नाम है आपका?
कार्तिक बाछाड़, मैं सामाजिक विज्ञान संकाय का विद्यार्थी हूँ।
हाँ।
और मैं पहली बार वोट दे रहा हूँ और मुझे बहुत ही उत्सुकता है इस बात की कि मैं अभी उस परि, उस परिवेश में भी, उस वातावरण में मैं वोट देने जा रहा हूं जब इस देश में बहुत ही राजनीति गरमाया हुआ है। एक और तो नरेंद्र मोदी खड़ा हुआ है और पूरा दूसरी ओर पूरा विपक्ष खड़ा हुआ है।
इनके दिमाग में तो बहुत सारी चीजें हैं, लेकिन अगर मैं अपना सवाल पूछूं कि अब की बार किसकी सरकार?
अब की बार मोदी सरकार, ये मेरे दिल से कह रहा है। मुझे बहुत ज़्यादा उत्सुकता है छः महीने से कि कब, और मैं वेट नहीं कर सकता कि मुझे वोट देना है, मुझे जाके नरेंद्र मोदी सरकार को फिर से लाना है और इस देश को एक परम वैभव पे पहुंचाना है।
आप भी पहली बार वोट दे रहे हैं?
जी हाँ, मैं भी पहली बार वोट दे रहा हूँ।
क्या नाम है?
सचिन कुमार गुप्ता।
तो इस बार क्या लग रहा है सचिन, वोट देने जाओगे तो एक्साइटमेंट है, उत्साह है? कौन सी सरकार चाहते हो, क्या करे सरकार तुम्हारे लिए?
जी, मैं पूर्ववर्त सरकार को ही चाहना चाहूँगा क्योंकि मेरे यहाँ, मैं चंदौली का रहने वाला हूँ और मेरे चंदौली के सांसद है महेंद्रनाथ पांडे, जो कि प्रदेश अध्यक्ष है, जिनका कार्य बहुत ही पर हुआ है।
हम्म हाँ। हाँ।
एक एक सड़क जो पिछले पंद्रह साल तक नहीं बने हुए थे वो तीन साल के अंदर बना हुआ है।
युवा नेता राहुल गांधी भी हैं, उनके साथ क्यों नहीं?
जी राहुल गांधी जी को जी राहुल गांधी जी को पिछला बहुत समय दिया गया था, लेकिन जब से मोदी जी आए हैं जिनका संवाद जन जन तक है।
पहली बार वोट दे रहे हो?
हाँ दे रहा हूँ।
तो क्या क्या लग रहा है इस बार?
इस बार हाँ है, पर कोई अच्छा नेता के लिए।
जज्बा, उत्साह है आप में?
अब इन सब लोग बोल रहे हैं कि ये पार्टी ने गठबंधन नहीं किया है, उसने नहीं किया, इसने नहीं किया, लेकिन बता दें कि भाजपा ने भी कहीं ना कहीं गठबंधन किया हुआ ही है। इसलिए मैं ये बोलूँगा कि कोई
राजनीति में गठबंधन तो होता ही रहा है, एनडीए भी तो इस सहयोगी पार्टियों से मिलकर बना है।
वही मैं भी बोल रहा हूँ, स्टूडेंट्स को ये समझना चाहिए, लेकिन वो भी भावनाओं में बहे जा रहे हैं, बस जातिवाद ही कर रहे हैं, किसी का झंडा लेकर के खड़े हैं।
मैं ये सोच रही थी कि शायद आज का युवा, आज के जो बच्चे हैं वो इस चीज से ऊपर उठ गए होंगे, लेकिन अभी नहीं है ऐसा।
अभी भी नहीं है, ऐसा नहीं है, बहुत ज़्यादा हद तक मतलब बहुत सारे लोग नहीं जानते, अच्छे नेता नहीं चुन पा रहे, इसीलिए यही कारण है कि अच्छा अभी तक तो मेरे भी नज़र में कोई अच्छा नेता नहीं है।
हाँ। तो कौन है अच्छा नेता?
हमारा नाम गौरव पाल है। जैसे हमारे मित्र ने बताया कि नोटा के बारे में विचार किया जाए, कहीं ना कहीं आप पूछ रहे हैं यहाँ हमारे BHU के छात्रों से कह रहे हैं कि कौन सा नेता होना चाहिए, तो किसी पर्टिकुलर नेता की बात हम नहीं कर सकते। वास्तविक तौर पे जो हमारा देश कि पिछले पाँच साल से देख रहा है और पिछले साठ साल से देखते आ रहा है, तो उसमें आज जो हमारी सेना ने जो भी आज प्रदर्शन किया है तो इसको भी ध्यान में रखना चाहिए, विकास कार्यों को भी ध्यान में रखना चाहिए। तो सरकार किसी भी, अब की बार मोदी सरकार नहीं, अब की बार विकास की सरकार होनी चाहिए।
जो बात है मैम, किसको चुना जाना चाहिए, तो इस देश में जनता सत्तर साल से लोगों को चुन रही है। पिछले 2014 में मोदी ने कहा कि हम ये कर देंगे, वो कर देंगे, बहुत सारे वादे किए, सब लोग जानते हैं, कुछ हुआ नहीं। और पिछले सत्तर साल से हर प्रधानमंत्री ने, हर पार्टी ने ये वादा किया है। तो अगर मोदी को अगर उनका मूल्यांकन किया जाए, पिछले पाँच साल में हमारे BHU में इतनी बुरी स्थिति है, चालीस परसेंट से ज़्यादा टीचरों के पद खाली हैं और पिछले पाँच सालों में यूजीसी का बजट लगातार कट किया गया है। बात इस पर क्यों नहीं हो रही है?
हम इस बार ऐसे सरकार को चाहते हैं जो हमारे क्या नाम, हमारे विश्वविद्यालय में जो नए शोध को जो है बढ़ावा दे। हम लोगों को जो है एक ऐसा, बच्चों को एक ऐसा मंच प्रोवाइड करे जिससे कि जो है हम आगे चल के काफ़ी कुछ अचीव कर सकें अपने इसमें।
मेरा नाम कृष्ण नंदन है। मैं देखिए मैं मैं पहली बार वोट दे रहा हूँ, मैं पूरी उत्सुकता है, मैं उत्साह में हूँ कि मैं पहली बार वोट दे रहा हूँ, पहली बार वोट दूंगा। लेकिन मैं मैं किसान का बेटा हूँ और मैं पूर्व सरकार को कभी नहीं जारी रख सकता, क्योंकि पूर्व सरकार ने किसान के लिए कुछ भी नहीं किया, लगभग ना के बराबर। मैम अगर चुनने को कहा जाए किसी पर्सनल नेता को, तो मैं किसी पार्टी के नेता को नहीं चुनूंगा, मैं नोटा को विकल्प दिखाऊंगा, क्योंकि मेरे क्षेत्र में कभी कोई विकास नहीं दिख रहा है, कोई विकास नहीं है। मेरे वहाँ जाने के लिए आवागमन का साधन नहीं है।
क्या आप पहली बार वोट दे रहे हैं? आप नोटा नोटा का इस्तेमाल करेंगे?
देखिए।
मेरा नाम राजशेखर सिंह है, मैं कुशीनगर ज़िले का हूँ। मैं एक छात्र होने के नाते सबसे पहले शिक्षा व्यवस्था पे बात करना चाहता हूँ। जो ये मैं यहाँ इसके पहले सरकार थी, क्योंकि मैंने जब हाई स्कूल का परीक्षा दिया था उस समय कैसी व्यवस्था थी, नकल किस स्तर पे हो रही थी सबको पता है। वर्तमान सरकार ने शिक्षा, ये जो स्कूली लेवल की शिक्षा व्यवस्था थी बोर्ड की, नकल को रोका है, मतलब बिल्कुल रुक गया है एक तरह से, जो जो पहले खुलेआम होता था।
कि जैसे विकास की बात हो रही है तो विकास एक अमूर्त है, मतलब कि विकास में क्या, जैसे रोटी कपड़ा और मकान, हम छात्र हैं तो शिक्षा, तो मतलब कि जब पिछले साल भी जब 2014 था, मैं यूनिवर्सिटी में था, वहाँ भी न्यूज़ चैनल आए थे तो विकास की बात हुई थी। तो सवाल है ना कि विकास में आप चाहते क्या हैं? हम हम हमारे हमारा देश का जो हंगर इंडेक्स है उठा के देख लीजिए, हमारा जो जो नदी बेरोजगारी है।
किससे उम्मीद है, मोदी से, राहुल से या किसी और से?
उम्मीद तो बिल्कुल किसी से नहीं है कि बहत्तर साल में हमारे बाप दादा ने वोट देकर देख लिया कि मजदूरों की स्थिति वही है, किसानों की स्थिति वही है।
जो पाँच सालों में पिछले परिवर्तन हुए हैं पूरे इंडिया में, और इंडिया का छवि जिस तरह से पूरे वैश्विक स्तर पे सुधरा है।
मैं इस बार पहली बार वोट देने जा रहा हूं और मैं मोदी सरकार को वोट दूंगा, क्योंकि पाँच साल में मोदी ने युवाओं को, लोग बोलता है कि मोदी ने रोज़गार नहीं दिया है। 2014 के पहले मैडम इंडिया में दो मैन्युफैक्चरिंग कंपनियां थी मोबाइल का, आज भारत में दो सौ बासठ हो गई हैं। और भी बहुत सारे क्षेत्रों में 2014 से लेकर बढ़ोतरी देखा गया है और मोदी ने भारत का सर ऊंचा भी किया है। आज आपके सामने दिखा जो पाकिस्तान में हुआ, इसीलिए मैम मैं मोदी को वोट देना चाहता हूँ।
अगर आप युवाओं की बात कर रहे हैं और उसके साथ आपको अपने निजी स्वार्थ को भी तिलांजलि देना होगा, आपको देश के लिए काम मोदी जी, ओनली मोदी जी।
तो क्या मोदी, राहुल? चलिए, तो ये हालांकि ये सबकी सबकी इच्छा नहीं है, कुछ बच्चे ऐसे भी हैं जो पहली बार वोट देने जाएंगे और उनका ये कहना है कि उनके पास कोई विकल्प नहीं है और वो नोटा को चुनेंगे। अब अगर यूथ नोटा को चुनने लगेगा तो सरकारों को अपनी पेशानी पर बल बढ़ा देने चाहिए, क्योंकि ये समस्या है और इस समस्या का समाधान होना बहुत जरूरी है, नहीं तो ये समस्या आगे चलकर बहुत बड़ी हो, होती चली जाएगी। फिलहाल First Time voter में BHU के इस कैंपस से इतना ही, आगे और भी चलेंगे, कई और जगहों से आपको दिखाएंगे कि इस बार पहली बार वोट देने वाला मतदाता क्या सोचता है। नमस्कार।